आप सबका हार्दिक स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। आज हम क्लास लेके आए हुए हैं jcert class 8 bhasha Manjari chapter 9 क्या निराश हुआ जाए, question answer इसके साथ करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहें और आप अपना कॉपी कलम को खोलें और अच्छी तरह से पढ़कर लिखने का प्रयास करें। तो देख रहे हैं अध्याय 9 में क्या निराश हुआ जाए, तो इसके कहानी को हम पढ़े, कविता को पढ़े। अब इसका question answer को हम देखेंगे कैसे बनाएंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन की शुरुआत कर रहे हैं। लेखक ऐसा क्यों कहता है कि हर व्यक्ति संदेह की दृष्टि से देखा जा रहा है, आखिर इसका रीजन क्या है? तो दोस्तों आंसर को लिखिए। लेखक का कहना है कि हर व्यक्ति संदेह की दृष्टि से देखा जा रहा है क्योंकि आज समाज में आरोप प्रत्यारोप का कुछ ऐसा वातावरण बन गया है जैसे देश में कोई ईमानदार आदमी ही नहीं रह गया है। जो जितने ऊंचे पद पर हैं उन्हें उतने ही अधिक दोष खोजकर दिखाए जा रहे हैं और उनके कई गुणों है ही उसे नहीं। तो यही इसमें कहा गया है। तो इस तरह से धीरे से लिखकर आप अपना नोट को तैयार करें। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर। क्वेश्चन नंबर 2 को जब हम देखते हैं तो लेखक ने स्वीकार किया कि लोगों ने उन्हें भी धोखा दिया है, फिर भी वह निराश नहीं है। आपके विचार से इसका क्या कारण हो सकता है, तो लिखें। बच्चों उत्तर लिखेंगे। लेखक ने स्वीकार किया है कि लोगों ने उन्हें भी धोखा दिया, फिर भी यह निराश नहीं है। इसका कारण यह है कि उसके जीवन में ऐसी बहुत घटनाएं घटी जब लोगों ने बिना किसी स्वार्थ के दूसरे की सहायता की है तो निराश मन को ढाढ़स दिया है और हिम्मत बंधाई है। उसे विश्वास है कि समाज में मानवता, प्रेम, आपसी सहयोग कभी समाप्त नहीं हो सकता। इस तरह से बच्चों question answer को लिखने का प्रयास करेंगे। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर 3 की बात करें प्यारे बच्चों, तो जीवन के महान मूल्यों के बारे में लोगों की आस्था क्यों हिलने लगी? तो उत्तर को लिखेंगे, जीवन के महान मूल्यों के बारे में लोगों की आस्था क्यों हिलने लगी? क्योंकि ईमानदारी से मेहनत करके जीविका चलाने वाले निरीह और भोले भाले लोग पीस रहे हैं और झूठ तथा धोखे का रोजगार करने वाले फल फूल रहे हैं। ईमानदारी की मूर्खता का पर्याय समझा जाने लगा है। सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्सा में पड़ी हुई है। बच्चों अगर आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके आप मन लगाकर पढ़ाई करें। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 नेक्स्ट पेज पर।
प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर फोर, किन बातों से पता चलता है कि आध्यात्मिक के मूल्य दब गए हैं? तो आंसर लिखिए, भारत में आज भी अधिकांश लोगों में सेवा, ईमानदारी, सच्चाई और आध्यात्मिकता के प्रति लगाव है। समाज के उच्च वर्ग को यदि छोड़ दिया जाए तो आज भी भारत में मनुष्य मात्रा के प्रति प्रेम, महिलाओं का सम्मान, झूठ और चोरी को गलत समझना आदि मूल्य विद्यमान है। तब वे अवश्य कहेंगे किंतु समाप्त नहीं हुए हैं। ऐसा ही आंसर को बच्चों लिखने का प्रयास करेंगे। आइए चलते हैं question number five next page पर। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात अगर करें तो किसी एक घटना का वर्णन कीजिए जिससे लेखक को यह पता चलता है कि दुनिया में सच्चाई और ईमानदारी लुप्त नहीं हुई है। तो बच्चों आंसर को लिखेंगे, लेखक के जीवन में ऐसी बहुत सारी घटनाएं घटी है जिससे यह पता चलता है कि दुनिया से सच्चाई और ईमानदारी लुप्त नहीं हुई है। इनमें से एक घटना तब घटती है जब लेखक रेलवे स्टेशन पर टिकट लेते हुए गलती के दस के बजाय सौ रुपये का नोट दे दिया और जल्दी जल्दी गाड़ी में आकर बैठ गया। थोड़ी देर में टिकट बाबू उन दिनों के लिए सेकंड क्लास के डिब्बे में हर आदमी का चेहरा पहचानते हुए उपस्थित हुआ। उसने लेखक को पहचान लिया और बड़ी विनम्रता के साथ उनके हाथ में नब्बे रुपये रख दिए और बोले, यह बहुत बड़ी गलती हो गई थी कि आपने भी नहीं देखा, मैंने भी नहीं देखा। और उसके चेहरे पर विचित्र संतोष की गरिमा थी। लेखक जब ट्रेन से सफ़र कर रहे थे तो दस रुपया टिकट की जगह न सौ रुपये के टिकट को दे दिया गया था और इसी में से वह टिकट कलेक्टर ने उसे फिर आकर उस चेहरे को देखकर उसे पैसे को नब्बे रुपया लौटा देता है। तो इस तरह देखकर लेखक के मन में काफ़ी विचित्र चित्र उसके उभर के आता है। क्या अभी भी आदमी के मन में मनुष्यता के भाव पनपी हुई है। इससे यह जाहिर होता है कि हमेशा किसी को धोखा नहीं देनी चाहिए। अगर किसी से गलती हो गई हो तो उसे सांत्वना देनी चाहिए। आइए बच्चों क्वेश्चन नंबर छः की बात करते हैं कि कविवर रविन्द्रनाथ ठाकुर ने अपने प्रार्थना गीत में ईश्वर से क्या प्रार्थना की है। तो बच्चों यहाँ से आंसर को लिखिए। कविवर रविन्द्रनाथ ठाकुर ने अपने प्रार्थना गीत में ईश्वर से यह प्रार्थना की कि यदि संसार में केवल नुकसान ही उठना पड़े, धोखा ही खाना पड़े, तो ऐसे अवसर में भी प्रभु शक्ति देना कि मैं तुम्हारे ऊपर संदेह ना करूं। आइए चलते हैं question number seven next page पर। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो दोषों का पर्दाफाश करना कब बुरा रूप ले सकता है? तो बच्चों आंसर लिखिए, जब कोई व्यक्ति हर समय दूसरों के दोषों और अवगुणों का बखान करता रहता है तब लोग उससे भी गलत समझने लगते हैं और उस समय लोगों का पर्दाफाश करना बुरा रूप ले सकता है। जब कोई व्यक्ति किसी महफिल या विद्वानों की सभा में दूसरों लोगों की आलोचना करता हुआ नजर दिखता है तो ये सभी दोषों का पर्दाफाश करना तब बुरा उसे लगता है। आइए चलते हैं question number eight next page पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि लेखक दोषों का पर्दाफाश करते किस बातों से बचने के लिए कहता है, तो उत्तर लिखिए, लेखक दोषों का पर्दाफाश करना बुरा नहीं मानता, पर किसी के दोषों का पर्दाफाश करते समय हम उससे रस लेने लगते हैं और उसके दोषों का उद्घाटन करना ही अपना एकमात्र कर्तव्य मान लेते हैं, जो सर्वथा अनुचित होता है। अतः लेखक दोषों का पर्दाफाश करते समय उनके उद्घाटन में रस लेने के बचने के लिए कहता है, क्योंकि बुराई में रस लेना ठीक नहीं है। तो बच्चों, ये वीडियो आपके लिए कैसा रहा? वीडियो को पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, किसी तरह की कोई दिक्कत हो तो कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्लास में न्यू टॉपिक के साथ। Thank you.